Hello guys, welcome back. जैसा आप सामने एक Brickwall देख रहे हो, अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ इसमें कितनी bricks हैं, आपके फैमिली रिलेटिव या जिस कंपनी में आप जॉब करते हो वहाँ आपसे ये किसी ने ज़रूर पूछा होगा कि इस Wall में कितनी bricks यूज़ हुई हैं। सो, यही आज का हमारा टॉपिक है।
जैसे सामने एक Wall है, इसमें इंग्लिश फॉन्ट है, मीन्स एक लेयर स्ट्रेचर की और एक हेडर की। freshers को मैं पहले दो तीन पॉइंट्स क्लियर करना चाहूँगा। आपको फिट इंचेस और मीटर सेंटीमीटर एमएम दोनों तरीके से सीखना चाहिए। फॉर एग्जांपल जो हाफ Brickwall होती है उसको साढ़े चार इंच या फिर 115 एम एम बोलते हैं। ओके, अब Brick साइज़ भी जान लेते हैं। एक होता है स्टैंडर्ड साइज़ जो कि 19 इंटू नाइन इंटू नाइन सेंटीमीटर में, और ट्रेडिशनल साइज़ होता है वो होता है 23 मल्टीप्लाई बाई 11.5 बाई 7.6 सेंटीमीटर, या एम एम में इसको बोल सकते हैं two thirty by one fifteen by seventy six M M में, या 9 इंच बाई साढ़े चार इंच बाई तीन इंच। वैसे इंडिया में मोस्टली ट्रेडिशनल साइज़ यूज़ होता है और ये चीज़ कॉलेज सिलेबस में नहीं पढ़ाई जाती है। सो लेट अस नो ग्यारह, दस फुट बाय दस फुट की Wall में कितनी bricks यूज़ होंगी। ट्रेडिशनल bricks की बात करूँगा मैं यहाँ, बिकॉज़ यही यूज़ होती हैं। वैसे स्टैंडर्ड साइज़ की bricks को आप काफ़ी वीडियोस में देख भी देखा भी होगा आपने, जिसमें ये nineteen into nine by nine की bricks को लेके आपको एग्जांपल से समझाया जाता है। बट हम यहाँ पे बात करेंगे ट्रेडिशनल bricks की। सो, इसको दो तरीके से कर सकते हो आप, या तो सब चीज़ मीटर में लो या फिर आप इसको फिट इंचेस में कर सकते हो। हम यहाँ पे आपको मीटर सेंटीमीटर में डिस्कस करेंगे बिकॉज फिट इंचेस छोटी साइड्स पे यूज़ होता है। बड़े प्रोजेक्ट्स में आपको मीटर सेंटीमीटर और एमएम यूज़ करते हैं वहाँ पे, बिकॉज इसमें एक्यूरेसी ज़्यादा होती है, सो मिस्टेक्स भी आपकी काफ़ी कम होंगी इसमें। ठीक है, फिट इंचेस में आप खुद ट्राई करो, कॉपी पेन निकालो और आपको कोई डाउट्स आए देन कमेंट करो आप। इस पे मैं अगर आपको कोई ज़्यादा डाउट्स होंगे तो अलग से एक वीडियो भी बना दूंगा फिट इंचेस पर। वैसे एट द एंड रेट इसके जो रिजल्ट्स आएंगे वो कॉमन ही होंगे दोनों के। आप चाहे फिट से निकालो चाहे आप उसको मीटर में निकालो, आपकी जो फाइनल रिजल्ट होगा वो सेम होगा। सो, दो केसेस हैं इसमें, एक है 115 एम एम जिसको साढ़े चार इंच Wall बोलते हैं, और दूसरा केस है आपका 230 एम एम की Wall जिसको 9 इंच Wall बोलते हैं। So let us first discuss 115 mm या साढ़े चार इंच Wall.
सो फर्स्टली वाल का वॉल्यूम निकालेंगे L Y V Y H से। As I said in my interview video कि ये जो L Y V Y H formula ये सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। सो, Wall का वॉल्यूम आ गया आपका three metre by three by zero point one one five. यहाँ जो मीटर में मैंने बताया आपको दस फीट को मैंने मीटर में कन्वर्ट कर दिया, वो थ्री मीटर लिखा है मैंने। वैसे एग्जैक्टली ये three point zero four eight metre होता है, बट इसको लमसम थ्री मीटर लिख दिया है। सो, ये आ गया one point zero three five cubic metre. Okay, अब हर Brick का हम वॉल्यूम जान लेते हैं। इसमें भी दो केसेस हैं, Brick विद Mortar और without mortar. Without mortar bricks का वॉल्यूम आ जाएगा आपका zero point two three multiply by zero point one one five multiply by zero point zero seven six. इसको मैंने मीटर में कन्वर्ट किया है, मीन्स कि जो एम एम में था जो आपका, उसको वन थाउजेंड से डिवाइड कर दिया है। सो, हर Brick का वॉल्यूम आ गया आपका zero point zero zero two zero one zero two cubic metre. ये वैसे काफ़ी लेंथी है, आप इसको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू भी लिख सकते हो। सो, ये चीज़ आपकी बाद में यूज़ होगी, अभी इसको ऐसे ही रख देते हैं। एंड विद Mortar आपको इसका पता होगा आपको कि जो एक सेंटीमीटर का आपका बीच में Mortar लगता है, कोई भी Brickwall होती है तो उसमें दो bricks के बीच में आपका जो स्टैंडर्ड हमें बताया जाता है वो एक सेंटीमीटर टेन एम एम का Mortar लगता है। वैसे तो कई जगह कम ज़्यादा थोड़ा बहुत चलता जाता है उतना। सो Brick साइज़ हो जाएगा आपका zero point two four multiply by zero point one two five multiply zero point zero eight six, मतलब सब में हम दस एम एम ऐड कर रहे हैं। सो, ये हो गया आपका zero point zero two five eight cubic metre. So number of bricks आ गई total volume divided by volume of one brick. इसमें हम विद Mortar वाली bricks लेंगे, ठीक है। सो नम टोटल वॉल्यूम हो गया आपका one point zero three five cubic metre divided by one brick का वॉल्यूम है आपका zero point zero zero two five eight. ये इक्वल है अप्रोक्सीमेटली चार सौ एक bricks के। कैलकुलेटर में कर लो आपका वैसे चार सौ एक पॉइंट समथिंग आएगा, तो चार सौ एक ले लो उसको। मींस दस फुट बाई दस फुट की वाल में आपकी ट्रेडिशनल वाली bricks कितनी यूज़ होंगी, चार सौ एक bricks. अगर स्टैंडर्ड साइज़ की bricks की बात करें तो वो अप्रोक्सीमेटली पाँच सौ bricks लगेंगी, आई थिंक पाँच सौ लगती हैं। जो एक meter cube की Wall होती है उसमें पाँच सौ bricks लगती हैं, तो ये भी अराउंड एक meter cube ही है। ओके, अब Mortar का जो मसाला है वो भी जान लेते हैं। Mortar मतलब मसाला ही होता है, cement और sand यूज़ होता है, वो मसाला बोलते हैं उसको साइट में। वो आएगा total volume minus volume of all bricks, जो Mortar के बिना। हमें पता है टोटल वॉल्यूम है one point zero three five minus bricks का वॉल्यूम आएगा No. of bricks को एक Brick के वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करके, जो है चार सौ एक मल्टीप्लाई बाय zero point zero zero two zero one zero two.
जो अप्रोक्सीमेटली आ गया आपका 0.194 क्यूबिक मीटर। ये आपका वेट वॉल्यूम है, मीन्स जब वाटर ऐड किया होता है आपने मसाले में, सो ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करना पड़ेगा तभी आपके आएंगे ना कि cement कितना था उसमें, sand कितने थे, जो इंग्रेडिएंट्स हैं इन, इनको इंग्रेडिएंट्स बोलते हैं, उसमें वाटर ऐड कर दिया तब तो वो मसाला बन गया, वेट हो गया। सो इसको कन्वर्ट करने का एक फैक्टर होता है 1.33, इससे हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि जब वाटर ऐड करेंगे तो वॉल्यूम 33% इंक्रीज़ करता है। यही फैक्टर कंक्रीट के केस में 1.54 हो जाता है, which is another topic. Means dry volume आपका हो गया 1.33 मल्टीप्लाई बाय 0.194 equal to 0.258 cubic metre. Now इसमें cement sand की क्वांटिटी भी निकाल सकते हैं as per ratio. Let us assume साढ़े चार इंच की जो Wall है उसमें आपका वन रेशो फोर एंड जो नाइन इंच की Wall है उसमें वन रेशो सिक्स यूज़ हो रहा है। सो cement क्वांटिटी आपकी आ गई ratio divide by sum of ratios multiply by dry volume of mortar. ये आपका आ गया one divided by four plus one हो गया आपका five multiply by zero point two five eight equal to zero point zero five one six metre cube. अब हम इसको केजी में कन्वर्ट करेंगे। You know mass is equal to volume into density होता है, आपने पढ़ा होगा density is equal to mass upon volume. And cement की जो डेंसिटी होती है वो होती है one four four zero K G per metre cube. So इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम zero point zero five one six multiply by one four four zero is equal to seventy four point three K G cement लगेगा उसमें। आपका मीन्स uh, जो 1.5 वैग बोल सकते हो इसको, क्योंकि जो एक वैग होता है वो होता है 50 के जी। इसी तरह sand भी आ जाएगी 0.2064 meter cube. अच्छा, sand वर्ड यूज़ कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। Brick, Brick वर्क जब भी करते हो आप तो उसमें आप Dust, Dust यूज़ होती है उसमें, और जो प्लास्टर करते हो जब आप तो उसमें बदरपुर एंड जो होती है क्या बोलते हैं उसको, जमुना sand होती है, वो यूज़ करते हैं। बट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग मैं आप एक कॉमन वर्ड यूज़ करूँगा sand, ठीक है। आल्सो sand वॉल्यूम को आप क्यूबिक फिट में भी निकाल सकते हो, जैसे इसमें ऊपर मैंने मीटर क्यूब में निकाले हैं सब कुछ, तो आप इसको क्यूबिक फिट में भी निकाल सकते हो 35.315 से मल्टीप्लाई करके। अगर एग्जैक्ट निकालना है तो 35.3148 होता है। या टन और केजी में भी निकाल सकते हो आप इसको। Sand की डेंसिटी होती है लगभग 1500 केजी पर मीटर क्यूब होती है, इसकी एग्जैक्ट वैसे 1100 से लेके 1600 तक होती है वो, बट आप 1500 से मल्टीप्लाई करके उसको निकाल सकते हो टन या केजी में भी। सिमिलरली यहाँ पे जो 9 इंच की Wall का भी निकल जाएगा आपका, जैसे यहाँ ये निकाला हुआ है मैंने, No. of bricks आ गई हैं आपकी 802 और जो वॉल्यूम ऑफ Mortar है वो आया है आपका 0.608 meter cube.
इसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, सेम प्रोसीजर है वैसे, आपको वीडियो पॉज करके आप इसको नोट कर सकते हो, ठीक है। मेरा मोटिव ये है कि आपको तरीका समझ आ जाए कि आप कैसे किसी भी वाल का आप फीट में हो या मीटर में हो, नौ इंच की हो, चार इंच की हो या कोई भी वाल हो, आप उसका ईजिली No. of bricks उसमें से निकाल सकते हो। Okay, hope this video helpful to you. इसी तरह की और वीडियोस को हमारे चैनल पे आप देख सकते हो जो मैंने कुछ इससे पहले भी पोस्ट की हैं, और इन फ्यूचर मैं इसी टॉपिक्स पे आपको वीडियोस लाता रहूँगा। Okay, so thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।